And welcome to PLC. Java के इस ट्यूटोरियल में हम लोग मेथड ओवरलोडिंग के कंसेप्ट को समझेंगे और स्टैटिक मेंबर्स के कंसेप्ट को भी समझेंगे। तो दोनों टॉपिक को मैं एक ही वीडियो में समझाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं मेथड ओवरलोडिंग। तो देखिए, ओवरलोडिंग होता क्या है, एक ही नाम से अगर आपने कई मेथड बना लिया है और उन सारे मेथड में थोड़ा सा का अंतर कर दिया है, तो अंतर कहाँ करेंगे, नाम में तो अंतर करना नहीं है, नाम तो एकदम सेम टू सेम रखना है। तो अंतर आप कहाँ करते हैं, पैरामीटर में। जो पैरामीटर लिस्ट होता है उसी में अंतर करते हैं। तो पैरामीटर लिस्ट किसे बोलते हैं, आर्गुमेंट किसे बोलते हैं, आइए इन सब चीज़ को इसी में समझते हैं। देखिए, यहाँ पे मैंने एक प्रोग्राम लिया है, प्रोग्राम की मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे एक क्लास है जिसका नाम है सम, ठीक है। क्लास के अंदर आपको तीन, एक ये फंक्शन, दूसरा ये फंक्शन और तीसरा ये फंक्शन, तीन फंक्शन आपको दिख रहा है, ठीक है। एक, दो, तीन। फंक्शन का नाम देखिए, सबका नाम सेम है। फंक्शन का नाम सेम रखना ही होगा। अगर फंक्शन ओवरलोडिंग आप अगर चाहते हैं कि हो जाए तो फंक्शन का नाम आपको क्या करना है, सेम रखना है। लेकिन फिर अंतर कहाँ करना है, ये इसको बोलते हैं पैरामीटर। जो आर्गुमेंट का लिस्ट होता है ना, उसमें आपको अंतर करना है। तो ये जो पैरामीटर है इसमें दो आर्गुमेंट दिख रहा है, दोनों इंटीजर टाइप है, ठीक है। अब दूसरा वाला जो फंक्शन है उसका नाम तो सम है ही, लेकिन जब उसका देख रहे हैं पैरामीटर तो उसमें तीन आर्गुमेंट है, तो पैरामीटर अलग हो गया, ठीक है। यहाँ पे दो है, दोनों इंटीजर टाइप है, यहाँ पे तीन है, तीनों इंटीजर टाइप है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे जो तीसरा फंक्शन है, इसका नाम भी सम है, लेकिन इसका जो पैरामीटर देख रहे हैं तो इसमें भी दो आर्गुमेंट है। सही बात है, इसमें भी दो आर्गुमेंट है, तो आप कहिएगा ये और ये तो मैच कर गया, नहीं, यहाँ पे जो दोनों आर्गुमेंट है वो इंटीजर टाइप है और यहाँ पे जो दोनों आर्गुमेंट है फ्लोट टाइप है, फ्लोट डबल टाइप है, अब बोल सकते हैं डबल ही है, तो डबल टाइप है। तो अंतर कहाँ मिल गया, नंबर ऑफ आर्गुमेंट तो सेम है लेकिन टाइप ऑफ आर्गुमेंट अलग है। तो ये अपने आप में अलग हो गया और ये अपने आप में अलग हो गया। तो किस में अंतर करना है, नंबर ऑफ आर्गुमेंट में अंतर कर लीजिए या टाइप ऑफ आर्गुमेंट में अंतर कर लीजिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नंबर ऑफ आर्गुमेंट में अंतर कर लिया गया, यहाँ पे दो है तो यहाँ पे तीन कर लिया गया। टाइप ऑफ आर्गुमेंट सेम है, यहाँ पे सब इंटीजर है तो यहाँ पे सब इंटीजर है। तो कहीं ना कहीं आपको कहाँ पे अंतर करना होगा, नंबर ऑफ आर्गुमेंट या टाइप ऑफ आर्गुमेंट में आपको अंतर करके चलना पड़ेगा, तब जाके आप ओवरलोडिंग का कॉन्सेप्ट हासिल कर सकते हैं और इसका फंक्शनलिटी भी अलग आप कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पे दोनों को ऐड किया जा रहा है, यहाँ पे तीनों को ऐड किया जा रहा है, यहाँ पे इन दोनों को ऐड किया जा रहा है। कोड अंदर का डिपेंड करता है आप कैसे कोड लिख रहे हैं, वो जैसा कोड लिखेगा वैसा काम कर जाएगा, ठीक है। तो देख लिया, तो यही डेफिनेशन में यहाँ लिखा हुआ है, more than one method with same name but parameter list should be unique. Parameter list को एकदम यूनिक करके चलिएगा, एक दूसरे से मैच ना करे पैरामीटर उसका।
नंबर ऑफ आर्गूमेंट और type of argument should be different. Number of argument को या तो अलग कर लीजिए या टाइप ऑफ आर्गूमेंट को अलग कर लीजिए, तब आपका ओवरलोडिंग का कंसेप्ट हासिल हो जाएगा। जो ये जो होता है ओवरलोडिंग, ये कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का एक उदाहरण है, क्योंकि ओवरलोडिंग जो हम लोग करते हैं ये कंपाइल टाइम तय किया जाता है कि कौन से फंक्शन, कौन से इसमें से फंक्शन को कॉल करना है, मतलब कौन से मेथड को आ, कब कॉल करना है। तो आ जाइए यहाँ पे देखते हैं कैसे कॉल किया जा रहा है। अब इसको थोड़ा सा जूम कम करते हैं, चलिए ठीक है, यहाँ पे आते हैं, चलिए हटाइए, आप लोग समझ जाइएगा क्योंकि उस पर डिस्कस कर दिया। अब देखिए ये रहा आपका मेन फंक्शन। आपको पता है कि मेन फंक्शन से ही प्रोग्राम रन होना शुरू होता है। तो यहाँ एक ऑब्जेक्ट बना, ऑब्जेक्ट का नाम क्या है, एस, ठीक है। तो एस डॉट करके ही हम उन सारे सम फंक्शन को कॉल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक ये प्रिंट किया जा रहा है, सब में प्रिंट किया जा रहा है, और इसके जो प्रिंट किया जा रहा है उसी के अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, उस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं और उसके वैल्यू भेज रहे हैं। तो एस डॉट सम, क्योंकि जो भी सम फंक्शन है ये तो मेंबर फंक्शन है ना, मेंबर फंक्शन को कॉल करने के लिए हम लोग डॉट ऑपरेटर के साथ ऑब्जेक्ट लिखते हैं, तो ऑब्जेक्ट हो गया एस। तो यहाँ से जब जब देखेगा कंपाइलर कि यहाँ से दो इंटीजर वैल्यू भेजा जा रहा है, तो इसका कनेक्टिविटी इसका कनेक्टिविटी किससे कर देगा, इसका कनेक्टिविटी कर देगा इंटीजर वाले से। आइए करते हैं हम लोग कनेक्टिविटी, मतलब इसका कनेक्टिविटी किससे कर देगा, इससे कर देगा। इन दोनों को इस समय नहीं छुएगा, ठीक है, उस लाइन के लिए इन दोनों को इग्नोर कर देगा। अब अगर इस कोड को देखा जाए तो यहाँ पे तीन इंटीजर है, तो इसका कनेक्टिविटी किससे कर देगा, इसका कनेक्टिविटी कर देगा तीसरे वाले से, ठीक है। अब बाकी आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये कंपाइल टाइम जब कंपाइल होता है उसी दौरान इस वैल्यू को देख के कंपाइलर डिसाइड कर लेता है किससे किसका कनेक्टिविटी, किससे किसका बाइंडिंग करना है, ठीक है। तो यही कहलाता है मेथड ओवरलोडिंग। मेथड ओवरलोडिंग में बस एग्जाम में कुछ इस तरह से ही आ जाएगा, इसी में से लाइन कि मेथड ओवरलोडिंग कैसे करना है। तो नंबर ऑफ आर्गूमेंट और टाइप ऑफ आर्गूमेंट आप डिफरेंट करके चलिएगा। एग्जाम्पल ले लिए हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। अब आते हैं स्टैटिक मेंबर्स पे। देखिए अब एक और बात बताते हैं, मेथड ओवरलोडिंग और ऑपरेट ये ऑपरेटर ओवरलोडिंग का कंसेप्ट तो यहाँ पे जावा में नहीं है, और एक है कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग। देखिए कंस्ट्रक्टर को भी तो मेथड ही बोलते हैं ना हम लोग, कंस्ट्रक्टर को भी मेंबर मेथड ही बोलते हैं। तो कंस्ट्रक्टर भी एक तरह का मेंबर मेथड है, तो कंस्ट्रक्टर को भी ठीक इसी तरह से आप ओवरलोड कर सकते हैं। मतलब एक क्लास के अंदर कई कंस्ट्रक्टर हो सकते हैं, तो वो इसी इसी तरीके का इस्तेमाल किया जाएगा जिसमें नंबर ऑफ आर्गूमेंट और आ, उसका टाइप ऑफ आर्गूमेंट अलग करके। तो अलग से हम कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग नहीं बता रहे हैं, उसी में बता दिए।
अब देखिए यहाँ पे स्टैटिक मेंबर्स देखते हैं। स्टैटिक मेंबर्स का मतलब कि मेंबर वेरिएबल और मेंबर फंक्शन दोनों को स्टैटिक हम लोग बना सकते हैं। तो स्टैटिक होता क्या है, स्टैटिक बनाने से फ़ायदा क्या होता है, इस चीज़ को समझिए। हम लोग अगर क्लास में कोई मेंबर बनाते हैं, जैसे कोई मेंबर वेरिएबल मान लीजिए हम बना रहे हैं क्लास में, तो क्लास में अगर आप दो मेंबर वेरिएबल बना रहे हैं तो उस क्लास का जितना ऑब्जेक्ट बनेगा ना उन सब में सेपरेट कॉपी हो जाएगा उन दो दो वेरिएबल का, मतलब सबके लिए अलग अलग। एक, एक ऑब्जेक्ट का जो मेंबर वेरिएबल है वो दूसरे ऑब्जेक्ट के मेंबर वेरिएबल से अलग रहेगा, वो लोग एकदम अलग अलग रहेंगे, कोई एक दूसरे पर दावा नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन आप चाहते हैं कि मेरे क्लास में एक ऐसा वेरिएबल हो जिस पे कोई ऑब्जेक्ट का दावा ना हो, मतलब वो किसी ऑब्जेक्ट के अंदर में नहीं रहे, वो अलग बने और एक ही टाइम बने। किसी ऑब्जेक्ट के अंदर बनेगा तो जितना ऑब्जेक्ट बनेगा उतना बार वो बनेगा, लेकिन किसी ऑब्जेक्ट के अंदर नहीं, नहीं रहेगा वो तो एक ही बार बनेगा अपने लाइफ टाइम में, बस वो एक ही बार बनेगा। तो अगर आप इस तरह से चाहते हैं कि आपका जो भी मेंबर है वो सबके लिए कॉमन रहे, जितने ऑब्जेक्ट हैं सबके लिए कॉमन रहे और उसको कोई ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस ना किया जाए, उसे कैसे एक्सेस किया जाएगा, तो उसे क्लास के नाम से एक्सेस किया जाएगा। तो आप स्टैटिक कीवर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वह मेंबर आपका क्या हो जाएगा, स्टैटिक हो जाएगा। तो इसके लिए भी हम एग्जाम्पल लिए हैं, उस एग्जाम्पल से हम आपको समझा देंगे। समझते हैं यहाँ पे स्टैटिक वेरिएबल को क्लास वेरिएबल बुलाया जाता है और स्टैटिक मेथड को क्लास मेथड बुलाया जाता है। और जो जनरल वेरिएबल होता है, जो ऑब्जेक्ट के अंदर जो वेरिएबल होता है, उस वेरिएबल को बुलाया जाता है इंस्टांस वेरिएबल, ठीक है ना, उसको क्या बोला जाता है, इंस्टांस वेरिएबल। और जो नॉर्मल मेथड होता है उसको बोलते हैं इंस्टांस मेथड, ठीक है। तो ये दोनों नाम थोड़ा सा याद रखिएगा। अब यहाँ पे नोट में करके हम कुछ लिखे हैं, इस चीज़ को भी समझ लेते हैं। कह रहा है कि static method are called using class name. Static method को कॉल करने के लिए हम लोग ऑब्जेक्ट के साथ डॉट ऑपरेटर नहीं लगाते हैं, क्लास के नाम के साथ डॉट ऑपरेटर लगाते हैं, क्योंकि वो किसी ऑब्जेक्ट के अंदर है नहीं तो किस ऑब्जेक्ट के नाम से पुकारिएगा उसको, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि they can only call other static method, और स्टैटिक मेथड किसी दूसरे स्टैटिक मेथड को ही कॉल कर सकता है, ठीक है, नॉर्मल मेथड को कॉल नहीं कर सकता है। They can only access static data, मतलब स्टैटिक वेरिएबल को ही एक्सेस कर सकता है, वो नॉर्मल वेरिएबल को एक्सेस नहीं कर सकता है। They can not refer to this और super in any way, this की और सुपर कीवर्ड का इस्तेमाल उसमें आप नहीं कर सकते हैं स्टैटिक मेथड में। तो ये रूल थोड़ा सा याद रखिएगा, हो सकता है डायरेक्ट ये क्वेश्चन के तौर पे बन के आ जाए। अब आते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल, तो इसे समझने की कोशिश करते हैं। ये जो भी एग्जाम्पल है, पहला जो एग्जाम्पल है ये जो दिख रहा है ये स्टैटिक मेथड के बारे में समझाता है। तो देख, इसको समझने के लिए पहला जो है ये ऊपर वाला जो मैथ ऑपरेशन लिखा हुआ है क्लास का नाम है, इसमें आपका हो गया ये एक स्टैटिक मेथड, ये हो गया दूसरा स्टैटिक मेथड, ठीक है। इसके पहले स्टैटिक कीवर्ड लगा है, यही बता रहा है कि ये मेथड स्टैटिक है। इसको दो आर्गुमेंट चाहिए दीजिएगा, उसे मल्टीप्लाई करके रिटर्न कर देगा। इसे दो आर्गुमेंट चाहिए दीजिएगा, उसे डिवाइड करके रिटर्न कर देगा, ठीक है। अब ये दोनों, इसका नाम है एम यू एल, इसका नाम है डी आई वी, ये दोनों के दोनों स्टैटिक है। तो देखते हैं इसे कैसे कॉल किया जा रहा है। ये मैथ ऐप नाम का एक क्लास है जिसमें आपका मेन फंक्शन है, तो इसी में कहीं ना कहीं आपका ये कॉल किया जा रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे math operation dot M U L, math operation क्या है, आपके क्लास का नाम है। तो कहीं ना इसमें कहीं से देखिएगा तो कोई ऑब्जेक्ट नहीं बनाया गया है, डायरेक्ट क्लास के नाम के साथ इसको एक्सेस किया जा रहा है। हाँ, तो कभी भी क्लास के नाम के थ्रू ही एक्सेस किया जाएगा स्टैटिक फंक्शन को। यही समझाना था, हो गया। आगे बढ़ते हैं। ये जो आपको एग्जांपल दिख रहा है ये है स्टैटिक वेरिएबल का, ठीक है, स्टैटिक वेरिएबल का। तो देखिए यहाँ पे एक नॉर्मल वेरिएबल है, एक नॉर्मल वेरिएबल है, दूसरा स्टैटिक वेरिएबल है जिसका नाम है काउंट, जिसका नाम है काउंट। अब देखिए यहाँ पे स्टैटिक फंक्शन आपको दिख रहा होगा, तो नाम स्टैटिक है फंक्शन का और क्लास का नाम स्टैटिक एक्स है, हालांकि इसका भी नाम स्टैटिक एक्स है। तो क्लास के नाम से अगर किसी फंक्शन का नाम मैच करता है इसका मतलब एक कंस्ट्रक्टर है। चलिए, तो ये कंस्ट्रक्टर कंफर्म हो गया। इसमें आप एक वैल्यू वैल्यू दीजिएगा ऑब्जेक्ट बनाते टाइम, वो वैल्यू एक्स में आके असाइन हो जाएगा। और इसमें एक और काम किया जा रहा है, काउंट को प्लस प्लस कर दिया जा रहा है, मतलब काउंट को जो वेरिएबल है उसको इंक्रीमेंट कर दिया जा रहा है। अब आइए, एक डिस्प्ले नाम का फंक्शन है जो क्या कर रहा है, ए के वैल्यू और काउंट के वैल्यू को डिस्प्ले कर दे रहा है। आगे बढ़ते हैं। स्टैटिक, यहाँ पे स्टैटिक एग्जांपल नाम का एक क्लास है जिसके अंदर आपका मेन फंक्शन है। मेन फंक्शन में यहाँ पे देख रहे हैं तो S one, S two, S three, S four ये ऑब्जेक्ट बनाया जा रहा है। ऑब्जेक्ट न्यू ऑपरेटर के साथ बनाते हैं वो ये भी आपको पता है। ऑब्जेक्ट बनाते टाइम दस, बीस, तीस, चालीस वैल्यू दिया जा रहा है, मतलब ये एस वन ऑब्जेक्ट है। ये ऑब्जेक्ट का जो एक्स पार्ट होगा उसमें दस स्टोर हो जाएगा। अब समझते हैं यहाँ पे चार ऑब्जेक्ट बन रहा है। अब यहाँ पे हम चार ऑब्जेक्ट बनाते हैं। यहीं पे आपको मेन बात समझना है, आप यहाँ पे थोड़ा फोकस कीजिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, ठीक है। ये आपका हो गया एस वन, ये हो गया एस टू, ये हो गया एस थ्री, ये हो गया एस फोर। और एक वेरिएबल आपने देखा एक्स, तो वो एक्स वेरिएबल हर ऑब्जेक्ट का अपना अपना होगा। तो ये एक्स एक नॉर्मल वेरिएबल था जिसको हम लोग बोलते हैं इंस्टांस वेरिएबल। तो इंस्टांस वेरिएबल हर ऑब्जेक्ट के अंदर होगा। तो इसका जो एक्स है जिसमें दस स्टोर हो जाएगा, इसमें बीस स्टोर हो जाएगा, इसमें तीस स्टोर हो जाएगा, इसमें चालीस स्टोर हो जाएगा, ठीक है।
अब काउंट जो है ना, एक जगह काउंट बनेगा। काउंट भी एक वेरिएबल है जिसका नाम है काउंट। ये किसी ऑब्जेक्ट के अंदर नहीं रहेगा, ये बाहर बनेगा और एक ही बार बनेगा, ठीक है। अब ये काउंट जो है, इस काउंट में वैल्यू के तौर पे क्या रहेगा, तो शुरू में तो जीरो रहेगा, शुरू में जीरो रहेगा। अब देखिए कैसे ये जीरो बढ़ता है। किसी भी ऑब्जेक्ट के बनने से पहले, ध्यान रखिएगा, किसी भी ऑब्जेक्ट के बनने से पहले स्टैटिक वेरिएबल बन जाता है। तो अभी जो भी हम ग्रीन से S one, S two, S three, S four बनाए हैं ना, ये समझ लीजिए अभी बना ही नहीं है। अभी जो हम रेड कर रहे हैं ये बना है, ठीक है, और इसमें जीरो स्टोर है। अब आपका ये वाला लाइन एग्जीक्यूट कर रहा है पहला, तो एस वन वजूद में आया। जैसे एस वन बना तो एस वन में के एक्स पार्ट में दस स्टोर हो गया। उसी दौरान कंस्ट्रक्टर को देखिए तो कंस्ट्रक्टर में एक लाइन का कोड है जो देखिए कंस्ट्रक्टर में यहाँ पे एक लाइन का कोड है जो एक्स काउंट के वैल्यू को एक बढ़ा दे रहा है। अब यहाँ काउंट का वैल्यू एक बढ़ जाएगा, काउंट का वैल्यू अब यहाँ से बढ़ा दीजिए, इस काउंट का वैल्यू अब इसको कर लीजिए एक, बढ़ गया, काउंट का वैल्यू एक बढ़ गया। अब फिर जैसे दूसरा ऑब्जेक्ट बनेगा, दूसरा ऑब्जेक्ट कब बनेगा, जब ये दूसरा वाला कोड रन करेगा, तो दूसरा ऑब्जेक्ट बना तो उसके एक्स पार्ट में बीस चला गया। उसी दौरान फिर वो काउंट एक बार बढ़ेगा, अब ये एक से अब क्या हो जाएगा दो, हम नीचे लिख रहे हैं। फिर जैसे ये तीसरा वाला लाइन एग्जीक्यूट होगा, तो तीसरा वाला जब लाइन एग्जीक्यूट होगा तो ये लाइन एग्जीक्यूट होगा तो फिर ये भी एक काउंट को बढ़ा देगा। मतलब जैसे ये लाइन एग्जीक्यूट होगा तो एक तो पहले आपका ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है, और उसके एक्स में तीस चला जाएगा, और ये एक बढ़ा भी देगा तो ये अब क्या हो जाएगा, काउंट का वैल्यू हो जाएगा तीन। फिर उसके बाद क्या होगा, फिर आपका अब चौथा वाला जब ये लाइन एग्जीक्यूट होगा तो ये ऑब्जेक्ट आपके लिए बना और उस समय एक्स में चालीस चला गया, और फिर वो काउंट को क्या करेगा, एक बढ़ा देगा, अब हो गया चार। तो फाइनली अगर हम पूछे काउंट में वैल्यू के तौर पे क्या पड़ा है, तो काउंट में वैल्यू के तौर पे हो गया चार। तो चलिए हम चार लिख देते हैं। अब आ जाइए, ठीक है। अब ये काउंट, अब देखिए यहाँ पे डिस्प्ले को, डिस्प्ले को अब कॉल किया जा रहा है एस वन के थ्रू, एस टू के थ्रू, एस थ्री के थ्रू और एस फोर के थ्रू। तो कहीं ना कहीं प्रिंट करने की कोशिश की जा रही है। तो अब डिस्प्ले कोड को देखिए, डिस्प्ले क्या कर रहा है, ए के वैल्यू को भी प्रिंट कर रहा है, मतलब हर ऑब्जेक्ट का जो ए है वो प्रिंट हो जाएगा और काउंट को प्रिंट किया जा रहा है। काउंट तो स्टैटिक है, तो काउंट यहाँ से अपना डाटा उठाएगा, तो ये सारे काउंट को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन काउंट देखिए, काउंट मेंबर फंक्शन के द्वारा एक्सेस किया जा रहा है, लेकिन ये किसी वेरिएबल के अंदर नहीं है, किसी ऑब्जेक्ट के अंदर नहीं है, ये एक जगह बन रहा है, ये सब चाहे तो उसको एक्सेस कर सकते हैं मेंबर फंक्शन के थ्रू। तो देखिए जब इसको कॉल किया जा रहा है तो ये आपके आउटपुट में कुछ इस तरह से देगा, ए का वैल्यू दस और काउंट का वैल्यू चार, फिर ए का वैल्यू बीस और काउंट का वैल्यू चार, ए का वैल्यू तीस, काउंट का वैल्यू चार। एक और आगे बढ़ जाते हैं, ए का वैल्यू चालीस, काउंट का वैल्यू चार। मतलब यहाँ पे दस आया, ये अपना वैल्यू प्रिंट कर दिया, लेकिन जब जब इसको काउंट का वैल्यू प्रिंट करना रहा तो यहाँ से वैल्यू उठा के ले गया। यहाँ पे ए प्रिंट करना, ए का वैल्यू प्रिंट करना रहा तो यहाँ से उठा के ले गया अंदर से, लेकिन जब काउंट प्रिंट करने के बारी आए तो यहाँ से उठा के ले गया। तो देख रहे होंगे आप कि जो भी स्टैटिक वेरिएबल है वो प्रोग्राम में पूरे अपना लाइफ साइकिल में एक बार बनता है, वो अलग बनेगा, किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर वो नहीं बनता है, ठीक है। तो ये अब एक कंसेप्ट था जो हम आपको समझाना चाहते थे, इसको प्रोग्राम के थ्रू अच्छे से समझा दिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय।